सो हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। गाइज आज की हमारी वीडियो होने वाली है आपके instagram से जुड़ी एक प्रॉब्लम के सॉल्यूशन पर। अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं और आपने अभी तक बेल आइकन को प्रेस नहीं किया, हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज़ बेल आइकन को प्रेस कर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलते रहे। इसके साथ ही हमारी वीडियो को भी लाइक कर दीजिए। देखिए गाइज, अगर आप instagram यूजर हैं तो आपको यहाँ पर सर्च बार में explore page देखने को ज़रूर मिलता होगा। आज वाली इस वीडियो के अंदर गाइज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप explore page को रीसेट किस प्रकार से करेंगे और आपको explore page को रीसेट करने की ज़रूरत क्यों पड़ती है। गाइज क्या होता है, explore page पर आपके इंटरेस्ट से जुड़ी हुई चीज़ें दिखाई जाती है, लेकिन कई बार क्या होता है यहाँ पर आपको दूसरी चीज़ें भी देखने को मिल जाती है जिन पर आपका कोई भी इंटरेस्ट नहीं होता, जिसे आप देखना नहीं चाहते। तो गाइज explore page पर आपसे जुड़ी हुई ये चीज़ें आपको किस प्रकार से दिखाई जाती है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। ये आपके सर्चेज के बेस पर, लाइक और फॉलो के बेस पर आपसे संबंधित चीज़ों को यहाँ पर शो करा देता है। उसी तरह की आपको पोस्ट रील्स यहाँ पर देखने को मिल जाती है। जब आप किसी की वीडियो को लाइक करते हैं या किसी को फॉलो करते हैं तो उससे संबंधित चीज़ों को यहाँ पर दिखाया जाता है। उसी तरह के आपको पोस्ट रील्स वगैरह यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। और गाइज अगर आप इनमें से किसी को देखना नहीं चाहते हैं तो गाइज आप उसको किस प्रकार से रीसेट करेंगे वही मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। सो गाइज आपको हमारी वीडियो को एंड तक देखना है, बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। तो गाइज ज़्यादा समय न गवाते हुए शुरू करते हैं अपनी इस वीडियो को और आपको बता देते हैं आपको किन स्टेप्स को फॉलो करना है ताकि गाइज आप जल्दी से अपने explore page को रीसेट कर पाए। देखिए गाइज यहाँ पर मैं आपको दो से तीन मेथड बताने वाला हूँ। तो देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है, बिल्कुल ही होम पर आ जाना है। होम पर आ जाने के बाद गाइज आपको क्या करना है, एक बार जो आपकी प्रोफाइल पिक है नीचे की तरफ बॉटम पर दिखती है, आपको उस पर क्लिक कर लेना है। फिर थ्री लाइन्स पर क्लिक करना है, सेटिंग पर टैप कर लेना है, उसके बाद अकाउंट पर क्लिक करना है। यहाँ पर गाइज आपको क्या करना है, ब्राउजिंग सेटिंग को ढूंढ लेना है, इस पर क्लिक कर लेना है। यहाँ से गाइज ब्राउजिंग डाटा के सामने जो आपको एक ऑप्शन दिखाई देता है क्लियर का, आपको यहाँ पर क्लियर कर देना है, क्लियरिंग ब्राउजिंग डाटा। ये कर देने के बाद गाइज हम अगेन यहाँ पर सर्च बार में आ जाते हैं। कुछ तो चीज़ें गाइज यहाँ से आप जैसे इसको रिफ्रेश करेंगे तो यहाँ से चेंज हो जाएगी। और कुछ गाइज देखिए मैं आपको एक और चीज़ करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर जिस तरह की पोस्ट आप देखना नहीं चाहते हैं आपको उसको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। जैसे मैं इसे एक पोस्ट को सिलेक्ट कर लेता हूँ और थ्री डॉट्स पर क्लिक करता हूँ और नॉट इंटरेस्टेड पर क्लिक कर देता हूँ। तो गाइज इस प्रकार की जो ये पोस्ट्स है ये भी आपको यहाँ पर शो नहीं होंगी। This post has been hidden. देखिए गाइज और भी बहुत सी यहाँ पर वीडियो जो आपको पसंद नहीं है आप उनको यहाँ से हटा सकते हैं। जिस प्रकार ये एक पोस्ट है, मैं यहाँ पर थ्री डॉट्स पर क्लिक करता हूँ और नॉट इंटरेस्टेड पर टैप कर देता हूँ। मुझे इस प्रकार की भी ये पोस्ट यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगी और इससे रिलेटेड कोई और इस जैसी पोस्ट भी आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगी। अब गाइज नेक्स्ट स्टेप के अंदर आपको क्या करना है, सर्च बार पर क्लिक कर देना है। जिसके बाद गाइज आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। आपको क्या करना है, जो आपको यहाँ पर आपने सर्च किए हुए हैं आपको उसके सामने सी आल का एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है, आपको इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ से गाइज आपको कर देना है क्लियर ऑल।
जैसे क्लियर ऑल कर देंगे तो आपका जो explore page है वहाँ पर भी कुछ ना कुछ चेंज हो जाएगा जैसे ही आप उसको रिफ्रेश करेंगे। अब गाइज फाइनल एंड एक सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप मैं आपको बता देने वाला हूँ। देखिए गाइज यहाँ से काफ़ी कुछ बदलाव आ चुका है। अभी देखिए मैं यहाँ पर एक फाइनल स्टेप आपको बताता हूँ जिससे गाइज आपकी मोस्टली प्रॉब्लम यहाँ से सॉल्व हो जाएगी। आपको क्या करना है, सभी के मोबाइल के अंदर सेटिंग होती है, आपको सेटिंग ओपन कर लेना है। उसके बाद गाइज आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है और यहाँ पर ऐप्स का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, उस पर क्लिक कर देना है। मैनेज ऐप्स पर टैप करना है और गाइज सर्च बार में सर्च कर लेना है instagram, आपको इस पर क्लिक कर देना है और आपको नीचे की तरफ ऑप्शन दिखाई देगा क्लियर डाटा का, आपको क्लियर डाटा पर क्लिक कर लेना है और आपको नीचे की तरफ एक ऑप्शन दिखेगा क्लियर कैच, आपको इसको यहाँ से क्लियर कर देना है। ये क्लियर कर देने के बाद गाइज आपको बैक आ जाना है और जो आपका instagram है इसको यहाँ से बैकग्राउंड से क्लियर कर देना है। उसके बाद गाइज अपने instagram को अगेन ओपन कर लेना है। जैसे ही आप यहाँ से ओपन करेंगे और आपको सर्च बार में क्लिक करेंगे तो गाइज आप यहाँ पर देखेंगे बिल्कुल ही जो आपका ये explore page है बिल्कुल ही चेंज आपको देखने को मिल जाएगा। देखिए गाइज इस प्रकार से आप भी अपने explore page को रीसेट कर सकते हैं। तो गाइज आज वाली इस वीडियो के अंदर मेरे को जस्ट इतना ही बताना था। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक कर देना। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए bye bye friends, love you all, take care.